जय हिंद बच्चों, स्वागत है अपने इस यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में बच्चों हम कक्षा ग्यारह के विद्यार्थियों के लिए Civics यानी नागरिक शास्त्र के महत्वपूर्ण लघु उत्तरीय प्रश्न लेकर आए हैं, जो 2024 board exam के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। तो चलिए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन को। और बच्चों यह NCERT रहेगा और सभी बोर्ड के लिए और यूपी बोर्ड के लिए भी इम्पोर्टेंट रहेगा। ठीक है भैया, NCERT रहेगा बच्चों ये। तो लघु उत्तरीय प्रश्नों को हम लोग देखेंगे, संविधान का क्या अर्थ है, ये सब क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है और कंपटीशन एग्जाम के लिए भी इम्पोर्टेंस है। देखो बच्चों यहाँ एक सब शब्द है संविधान। हम लोग जानते हैं हमारा संविधान जो है 26 जनवरी 1950 को जो है लागू हुआ था और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है तैयार हुआ था, यानी अपनाया गया था। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था और 26 जनवरी 1950 को पूर्ण रूप से हमारे देश का जो है संविधान लागू हुआ था। तो यहाँ लघु उत्तरीय प्रश्न हम लोग देखेंगे, संविधान का क्या अर्थ है, क्या अर्थ है संविधान का। आइए बच्चों देखते हैं क्वेश्चन को उत्तर। देखो, प्रत्येक देश के शासन संचालन का मूल आधार उसका जो है संविधान होता है। प्रत्येक देश के शासन संचालन का मूल आधार उसका जो है संविधान होता है। किसी देश का शासन किसी दे, किसी देश का शासन जिन नियमों व सिद्धांतों से चलाया जाता है उन नियमों व सिद्धांतों के समूह को संविधान कहते हैं। बहुत सीधी सी परिभाषा है। सिद्धांतों से चलाया जाता है उन नियमों व सिद्धांतों के समूह को संविधान कहते हैं। शासन व्यवस्था के सुचारू संचालन के लिए संविधान का जो है निर्माण किया जाता है, संविधान का निर्माण किया जाता है। संक्षेप में कहा जा सकता है कि संविधान कुछ ऐसे बुनियादी सिद्धांतों का समूह है जिसके आधार पर राज्य नि-, राज्य निर्माण होता है, राज्य निर्माण होता है, जिसके द्वारा शासन चलाया जाता है। इसे इस प्रकार भी कहा जा सकता है कि संविधान वह सत्ता है जो सर्वप्रथम सरकार बनाने का ढांचा प्रस्तुत करती है। ठीक है भैया, इसी को संविधान कहते हैं बच्चों।